तीन करोड घर देने की बात ये सबसे पहला डिसीजन लिया प्रधार मंत्री मोदी के पहले काबिनेट में तीन करोड घर रूरल और अर्बन इंडिया में प्रधार मंत्री आवास योजना के तहते ये घर दिये जाएंगे जहांपर मुफ्त घर नहीं दिये जाते सबसिडी दी जाती है लोगों को कि वो अपने खुद के घर बना सके ये स्कीम जो है प्रधार मंतरी मोदी ने बहुत पहले ही यानि अपने पहले टर्म में ही वो लिकर आये थे और तक्रीबन तक्रीबन दो करोड से भी जादा प्रधार मंतरी आवास योजना के घर उन्होंने दिये कई लोगों के मन में ये शक था कि प्रधार मंतरी आवास योजना देने के बावजूद भी उन्हें मुस्लिम बहुल्य इलाकों से वोट नहीं मिले या आपने वीडियो भी देखे होंगे जहां पर एक पॉलिटिकल आनलेस बता रही थी कि उत्तरप्रदेश के एक जिलेस से जहां एक गाउं में पांत सो से भी जादा पी एम आवास योजना के घर दिये गए मुस्लिम बहुल्य गाउं था वहां से एक भी वोट बीजेपी को नहीं मिला पर फिर भी जब भारते जिंता पार्टी जीत कराई और अब उन्होंने निर्ने लिया सबसे पहला तो वो तीन करोड घर भारत के हर एक गरीब व्यक्ती के लिए हर एक गरीब इनसान के लिए बनाने का निर्ने लिया है ये घर बहुत जरूरी होते हैं क्योंकि घर जब होता है तो security होती है और security होती है तो development के तरफ आप आगे बढ़ सकते हैं